हे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो यार आप लोग शायद अच्छे हो गए, बट मैं तो फ़िलहाल बहुत ही बुरा हूँ, बुरे हालत में हूँ। आज 23 जून है और 19 जून को मेरा हुआ था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और 19 जून को ही मेरा एसएससी का जो मेरा सफ़र था वो ख़त्म हो गया। बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड, कुछ भी ऐसा मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये भी हो सकता है, इस चीज़ की भी कमी होगी। और कहीं ना कहीं इस इंसिडेंट के बाद मुझे ऐसा लगा कि आप मेहनत चाहे जितनी भी कर लो, आप कोशिश चाहे जितनी भी कर लो, लेकिन जो आपके किस्मत में होता है, जो भगवान ने, तकदीर ने आपके किस्मत में लिख दिया, तो आपके साथ वही होता है, वही आपको फाइनली मिलता है। चाहे आप चाहो जो भी, आप वही मिलो, आपको मिलेगा वही जो आपकी किस्मत में है। ये मुझे एहसास हुआ कहीं ना कहीं। और ये वीडियो लेंथ थोड़ी लंबी होगी तो थोड़ा देखिएगा और ज़रा कोशिश कीजिएगा कि जो मैं फ़ील कर रहा हूँ वो फ़ील करने की, जो फीलिंग मेरे साथ है। मैं काफ़ी कुछ बात करूँगा यहाँ पे और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि किन गलतियों की वजह से मेरे साथ ये हुआ और वो गलती आप बिल्कुल ना दोहराएं। और बस तो शुरू करते हैं, थोड़ी लंबी होगी वीडियो। तो सबसे पहले तो बेसिक बात तो ये यार कि SSC CGL 2017 था ये, जिसका टायर 1 का एग्ज़ाम हुआ था अगस्त 2017 में, ठीक है। अगस्त 2017 में टायर 1 हुआ था, उसके बाद फरवरी 2018 में टायर 2 हुआ था, उसके बाद शायद जून 2018 में टायर 3 हुआ था। उसके बाद फिर पूरे एक साल के बाद यानी कि 19 जून 2019 को इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था जो कि इसका, और उसके बाद फिर था कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो कि 20 तारीख को था। तो बाकी सब तो ठीक था, टायर 1, टायर 2, टायर 3 तो क्लियर हुआ। उसके बाद अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और CPT था मेरा 19 और 20 को, जैसा मैंने बताया था आपको। तो काफ़ी मैं कंफर्म था, मैं बहुत अश्योर था कि ये तो होना ही, इसमें कोई दिक्कत तो होगी नहीं, फॉर्मेलिटी है ये वो। तो 19 तारीख की सुबह से मैं आपको बताता हूँ कि 19 तारीख को सुबह से क्या हुआ। तो मैं नॉर्मली 5-6 बजे मैं उठ जाता हूँ हर दिन। तो मेरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था वो 10 बजे से था, 10:30, 10:30 बजे से। और जो एसएससी ऑफिस है, एसएससी ऑफिस में ही ये होने वाला था। तो एसएससी ऑफिस भी मुझसे, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, मतलब आधे घंटे में मैं वहाँ पे मेट्रो से पहुँच जाता। तो मैं रिलैक्स था, सुबह मैं उठ गया 6 बजे, मैं अपना गया एक्सरसाइज वगैरह करने। उसके बाद फिर मैं थोड़ी देर मैंने कुछ पढ़ाई की, उसके बाद फिर मैं रेडी होके निकल गया। मैं तकरीबन 8:30 बजे में निकल गया हूँ। मतलब हालांकि बहुत पहले ही निकल रहा था, बट रिस्क नहीं लेना चाहिए, पता नहीं कोई प्रॉब्लम आ जाए रास्ते में, ये सोच के मैं पहले ही निकल गया।
तो 8:30 बजे मैं निकला और तकरीबन 9:15 9:30 तक मैं पहुंच गया था वहाँ पे सेंटर पे, exact Jawaharlal Nehru stadium metro station है, वहाँ उतरा और उसके पास ही बिल्कुल SSC का वो ऑफिस है, वहाँ पहुँच गया। एंट्री वहाँ हुई। एक वहाँ एक वो कैंपस है, वहाँ पे SSC, वहाँ कई सारे ऑफिसेस हैं, ठीक है। तो वहाँ पे एडमिट कार्ड दिखा के हमारा उस पूरे उस सेक्शन में एंट्री हुआ। उसमें से कई सारे में कई बिल्डिंग थी वहाँ पे, उसमें से एक बिल्डिंग था SSC का। तो उस बिल्डिंग के आगे हम लोग वेट करने लगे। हम तो मैं था और कई सारे एस्पिरेंट्स और भी थे जिनका document verification था उस टाइम। तो हम लोगों ने तकरीबन 9:30 बजे से 10:30 बजे तक 1 घंटे तकरीबन हम लोगों ने चिट चैट किया, बात बात हम लोग कर रहे थे पोस्ट को लेके, कौन सा पोस्ट आपका आपको मिल सकता है, कौन सा पोस्ट मेरे लिए अच्छा होगा, ये वो कट ऑफ में तो बात कर पोस्ट मेनली पोस्ट को ही लेके बात कर रहे थे, कितने आपके मार्क्स आए थे, इतना ज़्यादा कैसा आ गया, इतना कम कैसे आ गया, ये सब बात मतलब ऑब्वियस थी कि वहाँ पे तो ऐसी ही बातें होनी थी। साथ ही साथ मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट के बारे में पता चला मुझे, हालांकि मैंने सिर्फ इसका नाम सुन रखा था, मुझे ज़्यादा कुछ पता नहीं था। वो था DA, divisional accountant की पोस्ट के बारे में मुझे ज़्यादा पता नहीं था, तो वो मैंने वो उसके बारे में मैंने काफ़ी बात की वहाँ पे, तो मुझे बहुत कुछ पता चला उसके बारे में। खैर, तो ये सब बातें हम लोग कर रहे थे और उसमें से एक बंदे वहाँ पे आए जो 581 स्कोर उन्होंने कर रखा था, एक ने 579 स्कोर कर रखा था, एक ने 586 स्कोर कर रखा था। तो उन लोगों से भी हमने बात की कि यार क्या इतना ज़्यादा स्कोर कैसे आपने ले आया, तो ये सब। और तो मेरे स्कोर की बात करूँ तो मेरा स्कोर था वो 548 था, ठीक है, मेरा स्कोर 548 था। तो बहुत अच्छी नहीं, बट मैं सोच रहा था कि ठीक ठाक पोस्ट मिल जाएगी, कस्टम एक्साइज वगैरह। और मैं यार बिहार से हूँ, ठीक है, मैं बिहार से के एक रूरल एरिया से हूँ, गांव से हूँ, देहात से हूँ। और पिछले 2 साल पहले ही मैं दिल्ली आया। और मतलब एक सपना जो होता है एक बिहारी के लिए सरकारी नौकरी एक उसके लिए एक सपना होता है, वो मेरा भी था, तो वही अचीव करने के लिए मैं आया था। और शायद मुझे लगा था कि अब वो सपना पूरा होने ही वाला है। मतलब गेट के इस पार मैं अपने ख्वाब को देख रहा हूँ और गेट के उस पार मैं उसे टूटते देख रहा हूँ, तो बहुत अजीब फीलिंग थी। खैर, तो 10:30 यानी कि 10:30 बजे हमारी एंट्री शुरू हुई SSC के ऑफिस में। और मैं एक एक बात बताता हूँ क्योंकि मुझे वो फीलिंग शेयर करनी है, इसलिए ज़रूरी है कि मैं एक एक बात आपको बताऊँ। तो वहाँ पे एंट्री पे एक ऑफिसर आए SSC के, कोई होंगे ऑफिसर, और एक वहाँ पे गार्ड था, एक दो गार्ड्स थे वहाँ पे। तो उन लोगों ने कुछ इंस्ट्रक्शन दिया। तो वहाँ पे अब लगभग 100 लड़के थे और मैं और काफ़ी दूर होता, तो वो बिल्कुल नॉर्मल टोन में बात कर रहे थे, तो कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। तो हालांकि वो एंट्री को ही लेके कि वो 8th floor पे जाना है, 612 रूम में जाना है, ऐसे करके बोल रहे थे, किसी को दोबारा नहीं बोलूँगा, ये सब कुछ बोल रहे थे। चलो यार, खैर अच्छी बात है। तो वो प्रोसेस हुआ वहाँ। फिर धीरे धीरे करके सबको एक साथ एंट्री नहीं मिली, धीरे धीरे करके सेक्शन वाइज 10-20 10-20 करके एंट्री हुई। और क्योंकि ये 5-6 बैचेस में हुआ, यानी कि सुबह सुबह 10:30 बजे से जो बैचेस स्टार्ट हुए वो शाम के लगभग 4 बजे तक चले। तो अलग अलग बैचेस में था, अलग अलग बैच में भी अलग अलग बोर्ड्स, 4 बोर्ड्स हुए, यानी कि एक बैच में 4 बोर्ड और फिर अगले बैच में 4 बोर्ड, अगले बैच में 4 बोर्ड, इस तरह करके बच्चे थे। तो हर बोर्ड में तकरीबन 10 से 15 लड़के, उस हिसाब से 4 बोर्ड तो 60, और 60 लगभग 300-400 लोगों का वेरिफिकेशन था उस सेंटर पे। तो हम लोग एंटर करके फिर उसके बाद बिल्डिंग में, और 8th floor पे हमें जाना था। तो 8th floor काफ़ी ऊपर, बिल्डिंग काफ़ी अच्छी थी, बाहर से देखने में बहुत अच्छी नहीं थी, बहुत ऊंची थी, लेकिन ऐसा देख के लगता था कि हाँ ये सरकारी बिल्डिंग ही हो सकती है, बहुत ऊंची थी। और लेकिन फर्निश नहीं था, बाहर से देखने से फर्निश नहीं लग रहा था। लेकिन जब हम लोग अंदर गए, अंदर से काफ़ी वेल मेंटेन और काफ़ी फर्निश्ड, ऑब्वियसली जो कि सरकारी जो बिल्डिंग होती है उसका अमूमन ऐसी ही पहचान होती है उसकी कि बाहर से अच्छा ख़राब दिखेगा, अंदर से बहुत अच्छा होता है। तो फिर हम लोग बायोमेट्रिक्स के लिए गए, बायोमेट्रिक हमारा हुआ तो हमने अपना बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन हमने कंफर्म किया। उसके बाद हमें डायरेक्ट कर दिया गया रूम्स के तरफ जहाँ पे हमारा वेरिफिकेशन होने वाला था। तो जब हम लोग हॉल में पहुँचे तो वहाँ पे 4 बोर्ड्स थे, ठीक है। तो हम लोग, हमारा फर्स्ट बैच ही था, फर्स्ट और 4 बोर्ड्स थे। तो मेरा था सेकंड बोर्ड पे। तो मैं सेकंड बोर्ड के पास गया, वहाँ मुझे उन्होंने एक फॉर्म दे दिया। फॉर्म में अपना नाम, रोल नंबर, ये सब कुछ भरना था। और फॉर्म लेके हम लोग बैठ गए आराम से, फॉर्म भर के बैठ गए। उसके बाद धीरे धीरे नंबर आ रहा था, उसके बाद हमें बुलाया गया एक एक करके। और 2 फॉर्म्स, पहले एक पैम्फलेट वाला फॉर्म मिला था, उसके बाद एक कार्डबोर्ड वाला फॉर्म मिला था, 2 फॉर्म्स मिले थे, वो दोनों हमने भरा। फिर एक एक करके नंबर आता गया हमारा और हम लोग एक एक करते बढ़ते गए। तो उस टाइम थोड़ा सा फन इन्वायरमेंट था एक्चुअली, काफ़ी ना थोड़ी भीड़ हो रही थी वहाँ पे, क्योंकि अरेंजमेंट बहुत अच्छा उन्होंने नहीं कर रखा था। कुछ चेयर्स थे लेकिन अरेंज नहीं थे अच्छे से, तो काफ़ी भीड़ हो जा रही थी, तो भीड़ से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, बट मज़ा भी आ रहा था। कुछ लोग, हम लोग हंसी मजाक कर रहे थे, जो कुछ लोग जो बोर्ड्स पे बैठे हुए थे, जो हेड थे, वो लोग भी थोड़ा हंसी मजाक कर रहे थे, तो हम लोग टाइम पास कर रहे थे वहाँ पे, मज़ा आ रहा था देख के। तो कुछ एक दो ऐसे टीचर्स मिले जिनको मैंने यूट्यूब पे देखा है, वो भी लोग पहुँचे हुए थे अपने डीवी के लिए। तो सब कुछ सही चल रहा था। और एक दो काफ़ी स्ट्रिक्ट टीचर भी थे वहाँ पे, जो मतलब ऑफिसर थे बहुत स्ट्रिक्ट, तो वो सब बहुत स्ट्रिक्टली बात कर रहे थे ये वो। तो मैं अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था और मेरे साथ एक और इंसान थे और उनसे मेरी ट्यूनिंग बहुत अच्छी हो रही थी, तो हम लोग बहुत ज़्यादा बात कर रहे थे आपस में। तो <clears throat> उसके बाद फाइनली मेरा टर्न आ गया। काफ़ी वेट कर, लगभग 1 से 1.5 घंटे मैंने वेट किया और मेरा टर्न आ गया। तो मेरा टर्न आया तो मुझे कहा गया कि यार एक आप अपना फॉर्म दीजिए, तो फॉर्म मैंने दे दिया। ठीक है, वेरी गुड, ठीक है, बहुत अच्छा, मार्क्स वार्क्स देखा उन्होंने, ठीक है मिल जाएगा, अच्छा पोस्ट मिल जाएगा, ऐसा उन्होंने कहा। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मुझे डीवी, तब मेरा डीवी, पहले फॉर्म उन्होंने सबमिट करा लिया, प्रेफरेंस मेरा मैंने जो डाला था वो मैंने डाल दिया। उसके बाद मेरा डीवी होने के लिए मैं आया, उसके बाद मेरा डीवी हुआ। तो जो मेरा डेटा एंट्री कर रहे थे वो एक यंग आदमी थे, और जो डीवी कर रहे थे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चेक कर रहे थे, वो एक बुजुर्ग आदमी थे। तो मैं उनके पास पहुंचा, हालांकि दोनों एक ही बोर्ड पे थे, हर एक बोर्ड पे एक जवान एक बुजुर्ग, एक जवान एक बुजुर्ग, जवान प्रिंटिंग टाइपिंग करने के लिए और बुजुर्ग थे वो डीवी करने के लिए। <clears throat> मैं पहुंच गया। अब उन्होंने कहा कि आपका तो लाइए पहले 10th का सर्टिफिकेट, 10th का मैंने सर्टिफिकेट दिया, मार्कशीट दिया, 12th का लाइए, 12th का दिया, ग्रेजुएशन का लाइए, ग्रेजुएशन का दिया। तो उन्होंने बहुत देर तक देखा, वो थोड़े थोड़े स्लो थे, नॉर्मली जितना स्पीड किसी को काम करना चाहिए किसी ऑफिसर को उतने वो तेज़ नहीं थे, थोड़े स्लो थे। तो बहुत देर तक उन्होंने मेरे सर्टिफिकेट्स को देखा और 2 मिनट देखने के बाद उन्होंने कहा कि अरे आपका तो डेट पीछे का है। तो मैं समझा नहीं पीछे का डेट है मतलब। तो उसके बाद उन्होंने अपने बगल वाले को दिखाया, जवान वाले को जो यंग थे उनको दिखाया, फिर कुछ बातें की उन्होंने। उसके बाद दोनों ने थोड़ी बात करके मुझे कहा कि यार आपका तो डेट बाद का है डिग्री का, तो आपका तो हो नहीं पाएगा। मेरा दिमाग ख़राब हो गया कि क्या बोल रहे हो। तो फिर उन्होंने कहा कि देखिए जो SSC CGL 2017 के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका जो डिग्री है वो 1 अगस्त 2017 से पहले क्लियर हो जाना चाहिए, 1 अगस्त 2017 से पहले क्लियर हो जाना चाहिए। अगर आपका डिग्री 1 अगस्त 2017 के बाद क्लियर हो रहा है तो अब SSC CGL 2017 के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ये दिक्कत हुई। तो इसके पहले तो कभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ नहीं। जब 2017 में हमने फॉर्म भरा था उस टाइम तो बस हमने डाल दिया कि हाँ अपीयरिंग में है, हम लोग अपीयरिंग में हैं। और उस टाइम मेरा सर्टिफिकेट, मैं 2017 में ही मैं ग्रेजुएट हुआ हूँ, तो मुझे था कि आ जाएगा आ जाएगा, उतना क्या अपीयरिंग वाले को अलाउ कर ही रहे हैं। हालांकि उन्होंने डेट वहाँ मेंशन कर रखा था, बट चलो यार मैं इस साल ग्रेजुएट हो ही जाऊँगा, डेट का क्या फ़र्क है, 5 दिन से जो भी हो। तो जब भी तो उस समय तो मुझे पता नहीं था कि सर्टिफिकेट कब आने वाला है फॉर्म भरने के वक्त। और सर्टिफिकेट आया 10 अगस्त को, 10 अगस्त को आया मेरा सर्टिफिकेट, और वहाँ पे जो थ्रेशोल्ड थी वो 1 अगस्त से पहले की थी, बाद वाले नहीं एक्सेप्ट कर किए जा रहे थे।
तो उन्होंने कहा कि भाई आपका तो 9 दिन लेट है, तो इस वजह से आपका नहीं लिया जा सकता। तो मैं परेशान हो गया बहुत ज़्यादा, मैं सर मैं क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ। तो कहो कि उन्होंने कहा कि ठीक है, आप जाके जो रीजनल डायरेक्टर हैं, असिस्टेंट रीजनल डायरेक्टर, उनसे जाके मिलिए आप। तो मैं नीचे गया, उसी बिल्डिंग काफ़ी बड़ी थी, तो मैं उनसे मिलने के लिए गया नीचे। वहाँ पे फिर उन्होंने कहा कि क्या दिक्कत है, तो मैंने दिक्कत बताई अपनी कि सर ऐसा नहीं है, ये तो 9 दिन के लिए मेरी प्रॉब्लम हो रही है। तो कि नहीं भाई, रूल तो यही है कि जो इसका 1 अगस्त से नहीं, 1 अगस्त से पहले इसका क्लियर हो गया है वही अप्लाई करेगा, उसके बाद वाला अप्लाई नहीं कर सकता, अगर आपने किया तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो मैंने कहा कि सर अब देखिए ठीक है, मुझे तो पता नहीं था जब मैं फॉर्म भर रहा था तो कि मेरा 10 अगस्त 1 अगस्त से पहले नहीं हो पाएगा, ये तो मुझे पता नहीं था, कुछ कॉलेज की गलती, यूनिवर्सिटी की गलती है, मेरी क्या गलती है सर। तो उन्होंने फिर मेरी बात सुना, मैं बहुत परेशान हो गया था। परेशान मुझे उन्होंने देखा, उन्होंने मुझे थोड़ा कंसोलेंस दिया कि रिलैक्स, परेशान की बात नहीं है। तो उन्होंने कहा ठीक है मैं साइन करके दे देता हूँ। तो उन्होंने साइन करके एक पेज में मुझे दिया और उन्होंने कहा कि एक काम करो, आप ये पेपर जाके एक एप्लीकेशन लिख दो और उसके साथ ही पेपर अटैच करके आप वहाँ पे document verification वाले टेबल पे सर को दो जाके, और <clears throat> कहो कि प्रोविजनली जो है मुझे कल वाला जो सीपीटी है वो देने के लिए दिया जाए, यानी कि 19 को डीवी हो रहा था और 20 को था सीपीटी। तो अगर मेरा डीवी क्लियर नहीं होता तो मुझे सीपीटी के लिए भी मुझे बैठने का परमिशन नहीं मिलता। तो उन्होंने कहा कि एक मैं एप्लीकेशन लिखो, उसमें ये अटैच करके दो उन्हें कि वो 20 तारीख वाले एग्जाम के लिए मैं आपको अपीयर कर दें। अगर, लेकिन एक कंडीशन है, तो क्या कंडीशन सर, कि अगर आप 30 जून 2019 के पहले कोई प्रूफ नहीं लेके आ पाए, तो उन्होंने ऐसा कहा ना, मैं क्योंकि मैं उनसे बोल रहा था, मैं कह रहा था कि सर एक्चुअली कि मेरा सर्टिफिकेट, मेरा रिजल्ट तो पहले ही आ गया था सर, बट सर्टिफिकेट आने में लेट हो गया। एक तो बिहार है, बिहार में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वैसे ही बहुत घटिया यूनिवर्सिटी, टाइम काफ़ी लेती हैं, तो मैं रिजल्ट काफ़ी पहले आ गया था, लेकिन सर्टिफिकेट में जो डेट मेंशन है वो बाद की मेंशन है। तो उन्होंने कहा ठीक है, तो आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा, 30 जून तक आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा कि आपका जो रिजल्ट है वो 1 अगस्त से पहले आ गया था, भले ही सर्टिफिकेट बाद में इशू हुआ। इस शर्त पे मैं आपको अलाउ कर सकता हूँ। तो इस शर्त, तो ये मैंने कहा कि ठीक है सर, अब जो हो मैं कोशिश तो कर ही सकता हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है, तो फिर जाके आप ऊपर दे। तो मैंने उनसे वो कागज़ लिया, जाके सर को दिया ऊपर कि सर प्रोविजनली मुझे इस एग्ज़ाम में बैठने दीजिए। तो उन्होंने अलाउ कर दिया। तो मैं कहा ठीक है, रिजल्ट तो मुझे ये पक्का था कि रिज़ल्ट पहले आ गया था, सर्टिफिकेट आया बाद में। तो अब मैंने जब फ़ोन वोन किया कॉलेज में कि सर ऐसा है कि रिज़ल्ट आप इशू हुआ था पहले, तो आप मुझे ज़रा प्रूफ दे दीजिए ताकि मैं दिखा सकूँ एज अ प्रूफ यहाँ पे, और मेरी जॉब जो है सिक्योर हो जाए। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोग ऐसा तो नहीं करते हैं, ऐसा नहीं होता है, जो सर्टिफिकेट पे जो डेट मेंशन है वही आपका डेट होता है। तो जो प्रिंसिपल जो थे, तो मैंने उनसे भी रिक्वेस्ट की, सर कुछ कीजिए कुछ कीजिए। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि रिजल्ट हमारा है वो एक कुछ दिन पहले ही आ गया था, सर्टिफिकेट बाद में इशू हुआ। तो ये बात उन्होंने कही। फिर मैं गया एसएससी के ऑफिस कि सर मेरे जो प्रिंसिपल सर हैं वो इन रिटर्न देने को तैयार हैं कि वो ऐसे ऐसे 1 अगस्त से पहले ही, हालांकि रिजल्ट इशू हो गया था, सर्टिफिकेट बाद में। उन्होंने कहा नहीं, हैंड रिटर्न नहीं लिया जाएगा, कोई भी इंसान कर सकता है ऐसा कि हैंड रिटर्न में दे दे, वो उसकी कोई मान्यता नहीं है जब तक कि यूनिवर्सिटी के थ्रू कोई एक ऑथराइज्ड ऑफिशियल प्रूफ अगर आप नहीं ला पाओगे, लाइक न्यूज़पेपर वगैरह, तो ये सब। तो उन्होंने ऑफिशियल नाम लिया, हालांकि ऑफिशियल वो न्यूज़पेपर का नाम उन्होंने लिया नहीं था, हालांकि न्यूज़पेपर में भी चल सकता है ऐसे कंडीशंस में, आपको बता दूं। तो मैंने कहा ठीक है, तो देखता हूँ। तो प्रिंसिपल जो देने के लिए तैयार था वो तो उसका तो मान्य होगा नहीं। तो अब मैं कोशिश कर रहा था कि यूनिवर्सिटी से कुछ हो जाए। तो यूनिवर्सिटी में देखा कि रिज़ल्ट पब्लिश किस डेट को हुआ है, ये मैं पता करने की कोशिश में करने लगा। तब मुझे ये पता चला दोस्तों कि रिज़ल्ट जो है पब्लिश हुआ था वो 21 अगस्त को हुआ था, 21 अगस्त को, और सर्टिफिकेट और पहले का ही था 10 जून का। तो अब ये चांस भी मेरा गया। अगर 1 अगस्त से पहले पब्लिश हुआ होता पेपर में, मैंने पेपर में देखा तो पेपर में अगर 1 अगस्त से पहले पब्लिश हुआ था तो मेरा काम बन जाता, लेकिन पब्लिश भी हुआ था 21 अगस्त को और काफ़ी दिन बाद, तो जो भी मेरा चांस था वो मेरा वहीं पर टूट गया। तो ये कहानी थी। और अब जैसे कि ऐसा लगा कि यार मतलब जो 2 साल मैंने जी जान से मेहनत की, सबको मैं कहता था मोटिवेट रहो मोटिवेट रहो, मैं खुद डिमोटिवेट हो गया था आज, और अजीब किस्म का एक ट्रॉमा मेरे अंदर आ गया। इसलिए मैंने 19 तारीख को वो और वीडियो में बना रहा हूँ आज। तो मैं संभाल नहीं पा रहा था खुद को, और लेकिन मुझे वीडियो बनाना ज़रूरी इसलिए लगा कि आप लोगों के साथ भी हो सकता है। तो अगर आप 2007 जो 18 CGL जो भी आप लोग दे रहे हो, अगर आप 1 अगस्त 2018 के पहले आप ग्रेजुएट नहीं हुए हो, बाद में अगर हुए तो आपका भी इसी तरह से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इस बात को आप कंफर्म कर लो, एक बार फिर सर्टिफिकेट्स चेक कर लो, date of birth certificate, result certificate, passing certificate, marksheet सारे चेक कर लो अच्छे से। ग्रेजुएशन के बाकी 10th 12th का जब भी हो मैटर नहीं करता। पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट, 10th का भी पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट, 12th का भी पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट, ग्रेजुएशन का भी पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट, 10th का एडमिट कार्ड भी चाहिए होता है as a proof of date of birth.
तो ये मेरा बहुत ही घटिया एक्सपीरियंस हुआ यार, और मैं सोचा भी मैंने नहीं था कि ऐसा कुछ होगा। खैर 2-3 दिन में मैं थोड़ा सा संभला कि हाँ चलो भगवान को शायद यही मंजूर था, और मैंने इसको एक्सेप्ट किया फाइनली। और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, ताकि जो भी लोग भर दे रहे होंगे 2018 CGL वो इस बात का ध्यान रखें और बाद में जाके उन्हें इस तरह का शॉक ट्रॉमा फेस करने की ज़रूरत ना पड़े। तो फ़िलहाल और तो मैं ज़्यादा कुछ बोलना नहीं चाहता। अभी SSC CGL 2018 mains होने वाला है, तो मैं उस पर फोकस कर रहा हूँ फ़िलहाल, और आप लोग भी फोकस कर रहे होगे, तो बेस्ट ऑफ लक आपको भी मुझे भी। और बस ज़्यादा तो कुछ कहने के लिए है नहीं, बहुत दुखी और डिमोटिवेटेड हूँ मैं अभी, और पता नहीं मैं सबको मोटिवेटेड रहने के लिए कहता हूँ, बट मेरे साथ ही कुछ ऐसा हो गया। इसीलिए मैं कहता हूँ दोस्तों कि जो मेहनत है ना उससे ऊपर होता है लक। अगर भगवान नहीं चाहते तो आप चाह के भी नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए मुझे कुछ ज़िंदगी कुछ रियलिटी समझ में आई, उम्मीद करता हूँ आपको भी समझ में आई होगी। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, और जल्दी जल्दी कोशिश करेंगे अगले वीडियो में मिलने के लिए। और बस तब तक के लिए बाय बाय।